हाई लो दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है तो दोस्तों आज की इस फीडियो में हम आस्तर वाला बिलावज बिनास्तर में सिलना सिखाएंगे तो यहाँ पर देकी मैंने सबसे पहले आगे वाला पल्ला लिया है और इसमें पलेटे सिलेंगे जो हमारी पहली आल पर देख सकते हैं मैंने इसकी कटिंग की वीडियो भी अपने चैनल पर डाली हुई है तो उसको जरूर देख लें इससे क्या होगा कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक भी कर देना कि कि आप लोग लाइक करना भूल जा प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना तो यहां पर देकि मैंने एक पले में पलेटे सिल लिए देखी इस तरह से अदोस्तों सेम इसी तरीके से हमने दूसरे वाले पले में पलेटे सिलिया है तो अब हम क्या करेंगे इस वाले पले में सबसे पहले बटन वाली पट्टी सिलेंगे तो यहां पर मैंने तीन इन चौड़ी पट्टी लिया है और इस पट्टी की सीधी साइटम ने नीचे की तरफ रखी है तो यहां पर इस तरह से सीधी सिलाई लगाएंगे फिर हम क्या करेंगे इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे दो बार फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर सीधी तरफ से सिलाई लगाएंगे बची हुई पट्टी की सपाई के साथ कटिंग करेंगे तो यहाँ पर मैंने बटन वाली पट्टी को सिल लिया है तो अब हम क्या करेंगे दूसरे वाले पल्ले में काज वाली पट्टी सिलेंगे काज वाली पट्टी की चोड़ाई हमारी दो या धाएन चोड़ी होनी चानिए तो इस तरह से हमें ४ट्टी को रखना है और रखने के बाद एक सीदी सिलाई लगाएंगे फिर हम एक डाप सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पर हमने दाप सिलाई लगा दी है अब हम इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और एक बिल्कुल किनारे पस सिलाई लगाएंगे तो देखिए हमने काज़ वाली पट्टी को भी सिल लिया है तो अब हम क्या करेंगे दोनों पल्ले को लेंगे और यहाँ पर यह दूसरे के उपर रखे बीच में सिलाई लगाएंगे और दोस्तों यह सिलाई हम बाद में लिकाल देंगे यहाँ पर हमें बड़ी सिलाई लगानी है तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा दिया है और हमारा आगे वाला पल्ला सिलकत त्यार हो गया है तो अब हम क्या करेंगे पीछे वाला पल्ला लेंगे और इसमें पलेटे सिलेंगे पीछे वाले पल्ले में हमारी दो पलेटे सिली जाती है करेंगे इस पल्ले की साइट ऊपर रखेंगे और जो मारागी बाला हैं इस की सजी साइट हम नीचे रखेंगे और यहां पर आदा इंच का मारजन छोड़ की सोल्ढर से लेंगी हं को तो अब हम क्या करेंगे यहां पर डबल सिलाई लगाएंगे तो यहां पर हमने सोल्डर को सिल लिया है देखी दोनों सोल्डर हमारे सिल चुके हैं तो अब हम क्या करेंगे विलाज की फिटिंग करेंगे तो पहले निसान लगा लेते हैं इने की चोड़ाई हमारी 34 इंच है तो 34 को आदा करेंगे तो यहाँ पर 17 इंच पर निसान लगाएंगे फिर हम कमर की चोड़ाई नापेंगे कमर की चोड़ाई हमारी 28 इंच है तो 28 को आदा करेंगे तो यहाँ पर 14 इंच पर निसान लगाएंगे और इस तरह से दोनों निसान को मिला देना है फिर हम दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और जहां पर हमारा निसान लगा हुआ है उसी निसान के उपर हमें सिलाई लगानी है तो यहां पर हमने एक तरफ से सिलाई लगा दिया है सेम इसी तरिके से हमें दूसी तरफ भी सिलाई को लगा लेना है तो यहां पर हमने दूसी तरफ भी सिलाई लगा दिया है अब हम दोनों तरफ से डगल सिलाई लगाएंगे तो देखी इस तरह से हमने डवल सिलाई भी लगा दिये हैं दोनों तरफ से तो अब हम क्या करेंगे साइट में कट लगाएंगे कट लगाने से क्या होगा कि जो हमारे फुचने हैं वो नहीं लिक लेंगे तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ से कट लगा दिये हैं तो अब हम क्या करेंगे जो हमने बीच में सिलाई लगाई थी उसको लिकाल देना है और नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे यहां पर हम सिलाई छोटी लगा रहे हैं अगर आप तुरपाई करना चाहती हैं तो यहां पर आपको बड़ी सिलाई लगाना जरूरी है तो इस तरह से नीचे से फोल्ड करके सिलाई को लगा लेते हैं तो यहां पर हमने नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा दी है देखी इस तरह से और इतना देखी हमारा बिलाज सिल का त्यार हो गया है इसमें पाइपीन और बाजू लगा लेंगे तो पहले हम पाइपीन को बनाएंगे तो यहां पर मैंने दो औरे भी पट्टी लिए इनको हमने आपस में सिल लिया है तो अब हम इस पट्टी को फोल्ड करेंगे और उपर से हमें सीधी कटिंग करना है फिर हम बिलाज को लेंगे और बिलाज के उपर हमें इस पट्टी को रखना है फोल्ड करके और रखने के बाद सिलाई लगाएंगे तो पूरे गले में हमें इस और इस पट्टी को सिल लेना है बैसे तो हम हर वीडियो में बताते हैं कि पाइपीन को कैसे बनाते हैं अगर आप लोगों को यहाँ पर समझ में नहीं आए तो आप मेरी दूसरी भी वीडियो देख सकती हैं मैंने कई सारी वीडियो में बताया है कि गले में पाइपिन को कैसे लगाते हैं यहाँ पर हम बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे तो हमने पट्टी को सिल लिया है तो अब हम क्या करेंगे पाइपिन को सिलेंगे तो जो हमने आदा इंच की पट्टी गार की तरफ छोड़ी है उसको फोल्ड करना है फिर एक बार और फोल्डर करेंगे और फोल्ड करके उपर से सिलाई लगाना है और दोस्तों यहां पर आई एक बात और ध्यान रखनी है कि जो हमने सिलाई लगाई थी उसको हमें उपर ही रखके पट्टी को फोल्ड करके सिलाई लगानी है इससे क्या होगा कि जो पाइपीन है वो एकदम गोल बनेगी तो इस तरह से पूरे गले में हमें पाइपीन को सिल लेना है तो देखी इस तरह से हमने पाइपीन को सिल लिया है देखी कितनी गोल पाइपीन हमारी सिल लिया है तो इसी तरह से आप भी पाइपीन को सिल सकती है बहुती सरल तरह से हमने पाइपीन को बनाना बताया है तो अब हम क्या करेंगे बिलाज में बाजू को सिलेंगे तो यहां पर हमने सबसे पहले एक बाजू को लिया है और इसको नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे जितना हमने माजन लिया है उतना ही हमें फोल्ड करके सिलाई को लगा लेना है तो इस तरह से हमने एक बाजू को सिल लिया है नीचे से फोल्ड करके और सेम इसी तरह के से हमने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और जो हमारे कट हैं वो देकी आमने सामने हैं तो अब हम क्या करेंगे एक बाजू को लेंगे और बिलाज में सिलेंगे तो जो उमने बाजू में कट लगाया है वो कट हमें सोल्डर के बीचो बीच रखना है और जो उमने साइट में कट लगाया है वो कट हमारा आगे वाले पले पर आना चाहिए तो इस तरह से नाप के बाजू को सेल लेते हैं झाल झाल तो इस तरह से देखी मैंने बाजू को सिल लिया है तो अब हम क्या करेंगे इसमें डवल सिलाई लगाएंगे तो देखी हमने डवल सिलाई भी लगा दिया है तो अब हम बाजू की फिटिंग करेंगे बाजू की मोरी हमारी 11 इंच हैं तो 11 को आदा करेंगे तो यहां पर साड और सिलाई हम डवर लगाएंगे तो इस तरह से हमने एक बाजु को सिल लिया है तो सेम इसी तरीके से हमें दूसरी बाजु को भी सिल लेना है तो यहाँ पर हमने दूसरी बाजु को भी सिल लिया है दोनों बाजु हमारी सिल कर तयार हो गई है इसमें काज और बटन तरुपाई कर लेंगे तो यहाँ पर हमने देखी काज और बटन तरुपाई कर लिया है और इस तरह से हमने अस्तर वाला बिलावज बिना अस्तर में सिलकर दिखाया है तो दोस्तों उम्मीद करती हूं कि ये वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले और बैलाकन को भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और मैं मिलती अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए आखी तक वीडियो देखने के लिए ठाइंक्यू